जिसों को पास खेलने के लिए बहुत सारा खिलावना है पोलता है और मैं पर्मिशन लेकर के एडिवीशन करवाई हूँ और अभी मेरा एडिवीशन हो चुका है पॉलिटिकल सैंसे पीजी में हेलो फ्रेंड्स मैं कामनी आप सभी का स्वागत करती हूँ कामनी ओफीसियल में तो गुड मॉर्निंग दोस्तों तो सुबत 6 बजे उटके मैं आ चुकी हूँ कीचेन क्योंकि जल्दी से मुझे कीचेन का काम कंप्लीट करना है ताकि मैं टाइम से अपने स्कूल पहुंच जा तो इतना देर बाबू मेरे बिना रहता है तो मैं सुबह में अगर उससे अच्छे से मिल करके उससे टाइम दे करके जाती हूँ तो पूरा दीन है मैं भी बच्चों के साथ है वहां अच्छे से क्लास लेती हूँ और रिलैक्स रहती हूँ और बाबू भी तो आखुस रहत और जब ममी कॉल करके मुझे बताती है तो मुझे भी अच्छा नहीं लगते रहता है तो इसलिए मैं मॉर्निंग में तो जल्दी उड़ जाती हूं ताकि नास्ता जल्दी बन जाए और मैं नहां के डेडी हो जाओं और मेरे पास समय रहे ताकि मैं बाबू से मिल करके जाओं तो मैं गॉर्मेंट जॉब कर रही हूँ आप सबको पता है कि मैं एक टीचर हूँ और बिहार में गॉर्मेंट स्कूल में और गॉर्मेंट जॉब करते हुए इतने चोटे बेवी के साथ घर मैनेज करना और सारा चीज मैं कैसे करती हूँ तो बाबू को उठने से पहले ही म सुपह हो गई, सुपह हो गई बिटु थोड़ी देर मैं बाबु के साथ थी तब तक देखी कि सबजी भी हो गया और यहां मैं ममी के लिए पपीता भी कट कर दी हूँ किसी का फैबरिट बनाना पसंद है पसंद है किसी बनाना बनाना बाबु के लिए मैं दल्या ठंडा होने के लिए दे दी, बाबु दादी मा के साथ रूम में खेल रहा था तब तक मैं रेडी हो करके निकल गई मुझे देखता जाते हुए तो वो रोने लगता और आज मैं स्कूटी से स्कूल आई हूँ क्योंकि आप लोग पिछले ब्लॉग में देखें कि मैं स्कूटी चलाना सीख गई और तो से कभी-कभी मैं लेट हो जाती थी क्योंकि टाइम से नहीं मिलते रहता था स्कूटी से मैं बिल्कूल टाइम से आ जाती हूँ इसकूल आते ही हम सर मैं और मैं काम में लग गए क्योंकि बच्चों का एक जाम हुआ था तो उसका परगती पत्र तयार कर रहे थे और फिर दस बज़े से बच्चों का आज लाश्ट एक जाम था और पांच बज़े के बाद जब मैं घर आई तो देखी के सब मेरा इंतजार कर रहा था मुझे देखते ही मेमी मेमी बोलने लगा कि ममी ने मीमी मी मुझे बोलता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और इसके लिए मैं बिस्कीट लाई थी तो अभी यह बिस्कीट खाएगा मैं अपना ड्रेस करेंगे टेख कर लेती हूं और फ्रेस हो जाती हो उसके बाद अभी से बाबू के साथ रहना हैं मो क्यूस्तों यह देखिये किसु यह देखक हैं यह किसू का प्ले रूम है और यहां देखी किसू का खिलोना सब है सब खेलने के विए इसमें भारा हूँ उतर जाओ किसू उतरो तो दिखाओ तो तुम अपने होर्स पे से उतर गे किसू बहुत टैलेंटेड हो गया अब खुद से चाट जाता है खुद से उतर जाता है अब कौन सा गेम किसू अब कौन सा गेम खेलेगा बताओ बस तुम बाहर नहीं निकलना नहीं तुम को पता है बाहर का रास्ता देख लेता है तुम वेगा तुमें बैलून किसू वाग यह सब खेल रहा है यह क्या है किसा यह देखो इसका अंदर चला गया खेलू तो किसू को पास खेलने के लिए बहुत सारा खिलाओना है और यहाँ बैट करके किसू का रूम डेकोडेट भी है इसमें लाइटिंग अच्छोटा च्छोटा तो बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है किसू का प्लेरूम क्या किसू यह देखिए किसू को यहाँ उसका साइकल चलाने के लिए बहुत जादा इस पेस मिल चुका है और किसू बहुत जल्द अब चलना सिख जागा फुद अपनी पैरोप चलेगा लिकान अभी मेरा किसू चल नहीं रहा है तो उसे सपोर्ट की जुरत है तो उसके लिए उसके पापा साइकल ला दिये थे इसलोगी खेलता अपने भया के साथ और कईसु चलाओ तो किसु साइकल जलाने में ट्रेंड हो गया है अजरा है कि आयाँ वह किसु आजया कि अजया दोस्तों आप डाप छोटा बेबी किसु के जैसा तो उसे जरूर दो किसू से यह देखिए किसू अब दरते हुए चला गया तो दोस्तों स्कूल से आने के बाद मैं के साथ ही होती हूँ कोई काम नी करती मैं उसके बाद दो तीन घंटा तक के साथ ही रहती हूँ कुछ भी मैं नहीं कर पाती हूँ क्या कैस है और ममा भी के साथ की पढ़ाय भी न तो पीजी नहीं हुआ है तो आप लोगों को पता है कि आगे हम रेगुलर से नहीं कर सकते हैं जौब में रहते हुए डिश्टेंस से करेंगे लेकिन उसके लिए परमीशन लेना होता है तो अगर बीपीएसी के थुरू आपकी बहाली हुई है तब कहां से परमीशन लेंगे पढ़ाई करने के लिए यह सारा चीज हम आपको नेक्श्ट वीडियो में बताएंगे और मैं परमीशन लेकर के डिवीशन करवाई हूँ तो एक देखिए मैं मां भी हूँ और घर के सारे काम भी करना पड़ता है बच्चे का भी धियान डखना पड़ता है साथ में मैं क्योंकि जो भी लड़की है एक ना एक टायम ऐसा आता है कि वो मा बनती है और बच्चे का रिस्पोंसिबिलिटी सबसे जादा होता है और उसे हम छोड नहीं सकते हैं तो जोग करते हुए साराची मैनेज करना बहुत मुस्किल होता है स्टार्टिंग मुझे भी बहुत दि आप नहीं सोए तो रात भर यह रोते रहता है तो तब तो रात भर में जगी रहती हो दिन भर इसकूल में फिर काम करना पड़ता है जिम देखें ऐसे बुरकते हुए अब चला जाए गई के सब इसको अपना कीचन पता है अब यह कीचन जाएगा नहीं बेबी नहीं जाना देख रहा है इसको अब यह कीचन खोल रहा है कर आँ से पार में आँ सकते हिं इसके रहा है इतर आओ केताlt कि देख बाइख भईा क्या कर देने CRS हैं 5 अब यहां खेलो तो दोस्तो अब लोग में आप मेंसे बहूं सारी हमारी फरेंट काम्न पर करती हैं कि आपके फैंलिसक्ट करते हैं तो मेरे फैमिली सपोर्ट के तभी मैं यहां तक पहुंच पाई हूं लेकिन ऐसा नहीं होता है कि जॉब के बाद करना परता है कभी रात भर मैं जगी रहती है कभी आपके लाइफ में अच्छे वक्त आएंगे कभी ऐसा दिन आएगा जब मन बहुत परिशान हो जाएगा बुरा वक्त भी आता है तो देखे लाइफ है जब तक आपकी लाइफ रहेगी परिशानिया कुछ न कुछ परिशानिया आती रहती है लेकिन जिनका सेलेक्शन नहीं हुआ है लगता है फैमिली सपोर्ट नहीं करत है क्योंकि देखिए आपका लाइफ छोटा नहीं होता लाइफ बहुत बड़ी होती है और पूरी लाइफ अच्छे से काटने के लिए जॉब होना चाहिए अगर आप जॉब करते हैं अच्छे जॉब और तभी आप इस जिन्दगी को अच्छे से जी सकते हैं तो हम यही कर होने के बाद एक दम से लाइफ चेंज होता आती है तो बिना जॉब से पहले जो परिशानी होती है वो परिशानी आपको जॉब के बाद ही परिशानी आएगी लेकिन उस तरह की परिशानी नहीं आएगी फिर भी आप बहुत ज़्यादा खुस रहेंगे कि इतना भी आपक मिलती है कि हम सब कुछ कर पा रहे हैं तो यहीं तो दोस्तों आज का वीडियो आप लोगो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आपको कोई भी कोश्चन है तो यह कॉमेंट बक्स में लिख देगा हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर उसका रिपलाय देंग मैं कि अप्लोड कर पाऊं बाबू को देखिए इतना ही दिर में इस पर भी मैं बीच-बीच में ध्यान रख रहे हूं कि यह कहीं जा तो नहीं रहा है और काम यह सुरू कर दिया अपना तो इस वीडियो को इंड करते हूं मैं बाबू के साथ रहती हूं और यह अभी दाद मैं अक पास जागा तो मैं जाओंगी डिनर बनानी के लिए